नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक 55 से 60 एचपी के बीच में आने वाला शानदार tractor मॉडल की, जो कि दोस्तों किसानों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद और बहुत शानदार होने वाला है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, tractor की पूरी जानकारी, पूरी डिटेल्स हम इस वीडियो में देने वाले हैं। tractor जो है आपको 55 से 60 एचपी के बीच में मिल जाता है और इस tractor की प्राइस जो है दोस्तों साढ़े दस लाख रुपए से साढ़े बारह लाख रुपए के बीच होने वाली है। tractor बहुत ही शानदार होने वाला है दोस्तों। यह tractor दोस्तों आपके हर एक काम को, छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा काम आपका करके देने वाला है ये tractor आपको। और दोस्तों इस tractor को 2023 में रिसेंटली लॉन्च किया गया है किसान भाइयों के लिए, बहुत ही शानदार tractor मॉडल ये पेश किया है। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं John Deere की ओर से आने वाला John Deere का 5310 मॉडल। ये मॉडल दोस्तों John Deere ने हाल ही में लॉन्च किया है और बहुत ही बढ़िया फीचर्स के साथ इस tractor को लॉन्च किया है। इस tractor में आपको CRDI engine देखने को मिलता है, जो कि बहुत शानदार रहने वाला है। इस tractor में जो है फ्यूल पंप की जगह आपको दोस्तों डायरेक्ट इंजेक्शन फ्यूल पंप आपको देखने को मिलेगा। साथ ही 5310 की बैजिंग देख लें आप और tractor का लुक देखें तो tractor का लुक भी काफ़ी शानदार जो है कंपनी ने बनाया है। इस tractor में नॉन एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल आपको सामने से देखने को मिलता है। साथ ही आप देखें तो फ्रंट से सिंगल पीस बॉनट के साथ आता है और दो हेलोजन हेडलाइटें आपको काफ़ी शानदार क्रोम डिजाइन में, ये देखिए बहुत ही अट्रैक्टिव लग रही हैं इसकी सामने से दोनों लाइटें, शानदार दोनों लाइटें दी गई हैं। और इस tractor का लुक देखें तो दोस्तों ग्रीन एंड येलो कलर में भाई बहुत शानदार कॉम्बिनेशन John Deere का आता है। साइलेंसर ये सेम मिल जाता है आपको सभी John Deere tractor में। और tractor का लुक देखें ओवरऑल तो tractor बहुत ही शानदार लगने वाला है दोस्तों। CRDI engine इस tractor में आपको देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों तीन सिलेंडर सत्तावन एचपी का इंजन मिलता है, उनतीस सौ सीसी का, उनतीस सौ उनतीस सीसी का, सॉरी तीन हज़ार उनतीस सीसी का आपको इसमें इंजन मिलता है। बयालीस किलोवाट का turbo charge HPCR fuel injection system इस tractor में आपको देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी शानदार रहने वाला है। सिंगल पीस बोनट के साथ आता है दोस्तों, चाबी के जरिए इसका बोनट पूरा खुल जाता है एक ही बार में। सामने से देखें tractor का लुक ये है, ये टू व्हील ड्राइव में है वेरिएंट और फोर व्हील ड्राइव में भी 5310 का वेरिएंट आता है दोस्तों। दोनों टाइप में ये tractor आपको मिल जाता है। इसमें आपको सात पचास सोलह के आगे के टायर देखने को मिलेंगे, सॉरी छः पचास बीस के टायर हैं इसमें आगे के, छः पाँच बीस के आगे के टायर मिल जाते हैं। प्लेटफॉर्म देखें तो प्लेटफॉर्म भी काफ़ी शानदार है। इसके पीछे के टायर दोस्तों सोलह के आपको देखने को मिल जाते हैं, सोलह के टायर आपको पीछे के इस tractor में देखने को मिलते हैं, सोलह नौ अट्ठाईस के। और दोस्तों डुअल क्लिच के साथ ये tractor आता है, ड्राई टाइप डुअल क्लिच इस tractor में आपको देखने को मिलती है। साथ ही साइड शिफ्ट गियरबॉक्स आपको इस tractor में देखने को मिल जाता है। पूरी जो है आप देखें तो प्लेटफॉर्म को रबड़ से पैक किया गया है। यहाँ पर आपको जो है हीटिंग गार्ड मिल जाते हैं, ड्राइवर के पैरों तक हवा ना, गर्म हवा ना पहुँचे इंजन की।
डुअल क्लिच इस tractor में आपको देखने को मिलता है proper proper side shift gear box के साथ यह tractor आता है। एडजस्टेबल सीट आपको देखने को मिल जाती है। इस tractor में जो है गियर दोस्तों मिलते हैं आपको बारह फॉरवर्ड में और चार रिवर्स में, यानी बारह आगे जाने के लिए, चार पीछे के लिए गियर मिल जाते हैं, क्योंकि हाई लो मीडियम सिस्टम इस tractor में आपको देखने को मिलता है। और यहाँ के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को देखें इसके तो तो भैया इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी क्लस्टर भी काफ़ी शानदार है। यहाँ पर डिजिटल प्लस एनालॉग दोनों प्रकार का कॉम्बिनेशन यहाँ देखने को मिलता है। ये देखिए हाई लो मीडियम करके इधर गियर बॉक्स आपको मिल जाता है। ये आपका पीटीओ क्लेज लीवर मिल जाता है और ये पीटीओ गियर मिल जाता है आपको। दोनों पीटीओ क्लेज और ये क्लेज दोनों आपको पास पास में दी गई हैं दोस्तों। रिवर्स पीटीओ के साथ ये tractor आता है। साथ ही यहाँ पर देखें तो आपको ये इको मोड और ये मोड मिल जाते हैं इस tractor में। जब भी आप tractor खाली चला रहे हैं तो इको मोड पे चलाइए, और दोस्तों अगर पावर में चल रहा है tractor तो एसटीडी में चलाइए। ये मेन गियर लीवर आपको यहाँ देखने को मिलता है और इधर आपको जो है लिफ्ट पोजीशन लीवर यहाँ देखने को मिल जाते हैं। दोनों पोजीशन लीवर इस साइड में मिल जाते हैं। ये देखिए डिस्ट्रीब्यूटर बल्ब के लिए लीवर भी इधर मिल जाता है। साथ ही ऑयल इमर्स ब्रेक आपको इस tractor में देखने को मिलते हैं। बोले तो तेल में डूबे हुए ब्रेक्स आपको मिल जाते हैं। ये डिफरेंशियल लॉक आपको यहाँ देखने को मिलता है इस tractor में, John Deere में, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ होती है tractor के अंदर। फ्यूल पंप अड़सठ लीटर का टैंक मिल जाता है, जो कि डीजल टैंक जो है पानी सॉरी आपकी सीट के, ड्राइवर सीट के जस्ट पीछे रहने वाला है डीजल टैंक। दोस्तों मुंह में छाले होने के कारण थोड़ी आवाज़ अजीब लग रही है मेरे को। सामने जाली प्रॉपर मिल जाती है आपको। और ये देखिए हीटिंग गार्ड इस साइड भी मिल जाता है। tractor में दोस्तों जाली भरपूर मात्रा में दी गई है। और पीछे से देखें तो tractor का लुक पीछे से कुछ इस प्रकार का है। यहाँ पर आपको डीजल टैंक मिल जाता है, यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है इस tractor में। 2000 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिलती है। डुअल डिस्ट्रीब्यूटर बल्ब आपको यहाँ देखने को मिलते हैं दोस्तों, जिनको कंट्रोल आप उससे कर सकते हैं। 12 वोल्ट की सॉकेट मिल जाती है अदर इम्प्लीमेंट तक लाइट पहुँचाने के लिए। 2000 केजी की लिफ्ट या 540 स्पीड देने वाला आपको पीटीओ मिल जाता है। 48 एचपी का पीटीओ आपको यहाँ देखने को मिलता है दोस्तों, जो कि काफ़ी शानदार रहता है। थ्री सेंसिंग पॉइंट आपको इस tractor में देखने को मिल जाते हैं। बहुत ही शानदार tractor होने वाला दोस्तों। इस tractor की प्राइस जो है साढ़े दस लाख रुपए से लेके साढ़े बारह लाख रुपए के आसपास होने वाली है। tractor की प्राइस ऊपर या नीचे हो सकती है समय के साथ, फिक्स प्राइस ये नहीं बता रहा मैं, अप्रोक्स प्राइस जो है यही होने वाली है इसकी साढ़े दस के अप्रोक्स, साढ़े दस से। किसान भाइयों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय राम जी की।